Hello everyone, hello to all, welcome to my channel Watchbio Lectures and I hope सब मेरे वीडियो लेक्चर्स देख रहे होंगे। एंड, uh, CSIR NET से रिलेटेड जितने भी वीडियोस होंगे CSIR NET Life Science से रिलेटेड मैं ऑलमोस्ट सभी वीडियोस डालूँगी। So please watch my videos and please do subscribe my channel for more updates. मैं सारे के सारे वीडियोस विद एक्सप्लेनेशन अच्छे से डालूँगी। नाउ आज हम पढ़ेंगे C4 cycle और C4 cycle का एक और नाम होता है that is that is hatch and slack pathway. Okay, so C4 cycle हमने क्यों करी? पहली बात तो इसका C4 cycle नाम क्यों होता है? तो इसका C4 cycle नाम इसलिए नहीं होता कि भाई c3 cycle, तो c3 cycle का नाम c3 cycle क्यों था? क्योंकि उसमें C3 एसिड्स होती हैं। यहाँ C4 cycle का नाम C4 इसलिए है बिकॉज इसमें जो फर्स्ट प्रोडक्ट जो बनता है वो एक C4 एसिड बनता है, सॉरी एक C4 एसिड बनता है जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है, दिस इज 4। सो एक C4 एसिड बनता है जो फर्स्ट प्रोडक्ट जो बनता है, इसीलिए इसका नाम जो है C4 cycle है। हेंस हमें क्या करना है C4 cycle में, लाइक क्या हो रहा था कि हायर टेम्परेचर्स पर, मैंने आपको photorespiration में बताया था कि हायर टेम्परेचर्स पर जो RuBisCO है वो oxygen के साथ कंबाइन होके it works as a oxygenase, okay, और photorespiration हो रहा था। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि photorespiration को मिनिमाइज कर सकते हैं C4 cycle से। C4 cycle के थ्रू क्या कर रहे हैं हम, photorespiration को मिनिमाइज कर रहे हैं एंड carbon dioxide का अच्छा खासा यूज ले सकते हैं। यानी कि photorespiration के थ्रू जो carbon dioxide वेस्ट हो रही थी वो हम अच्छे से यूज ले सकते हैं उस carbon dioxide का। सो, हम क्या करते हैं कि C4 cycle में क्या होता है, एक पाथवे होता है, उस पाथवे के थ्रू जो है आराम से जो है carbon dioxide का यूज लिया जा सकता है। सो, हम यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ कर रहे हैं मिनिमाइज कर रहे हैं किसको, photorespiration को, ताकि photorespiration जो है वो ना हो। बजाय photorespiration होने के अलावा जो है हायर टेम्परेचर्स पर जो है वो RuBisCO जो है वो carbon dioxide के साथ ही बाइंड हो, हायर टेम्परेचर भी हो पर RuBisCO जो है वो carbon dioxide का अच्छा यूटिलाइज कर सके। सो ऑप्टिमाइज calvin cycle, यानी कि हम क्या करवा सके, अच्छे खासे तरीके से calvin cycle करवा सके और जो है कार्बोहाइड्रेट्स बना सके, यानी कि हम हमारा फूड बना सके, यानी कि सॉरी प्लांट्स अपना फूड बना सके। ओके, सो हमें क्या करना है कि ऑप्टिमाइज करना है calvin cycle को और मिनिमाइज करना है photorespiration को। सो एक पाथवे होता है और C4 cycle जो होती है, अब ये मिनिमाइज कैसे करेगी photorespiration को, through Kranz anatomy. C4 cycle जो होती है ना वो इसमें एक मतलब प्रोसेस होता है kranz anatomy, यानी कि kranz anatomy जो है उसकी वजह से जो है हम आराम से मिनिमाइज कर सकते हैं photorespiration को। एंड देन जो है carbon dioxide कंप्लीट यूटिलाइज होगी, carbon dioxide का कंप्लीट यूज होगा एंड देन वो कंप्लीट carbon dioxide जो है वो फूड बनाने में हेल्प करेगी।
And जो C4 cycle जो होगी वो c4 plants में होगी। C4 cycle जो होगी वो मोनोकॉट्स एंड डाइकॉट्स दोनों में ही होगी। ओके, मोनोकॉट्स में भी होगी, डाइकॉट्स में भी होगी। C4 cycle जो होगी c4 plants for example हम ले सकते हैं maize, हम ले सकते हैं sugercane, एट्रीप्लेक्स। ये एग्जाम्पल्स आप याद कर लीजिएगा c4 plants की। नाउ जो kranz anatomy है, तो क्रेंज, इसका नाम लिख देती हूं मैं, kranz anatomy. तो जो kranz anatomy है वो उसमें दो टाइप की सेल्स होती हैं। तो यानी कि kranz anatomy का जो प्रोसेस है उसमें दो टाइप की सेल्स इन्वॉल्व, सेल्स इन्वॉल्व होती हैं। और ये जो सी, C4 cycle होती है ये भी टू टाइप ऑफ सेल्स में होती है। तो पहले जो एक आउटर टाइप, आउटर सेल्स होती हैं उनको हम बोलते हैं, एक आउटर में जो सेल्स होती हैं उसको हम बोल देते हैं mesophyll cells. ओके, आउटर में जो सेल्स हो जाती हैं उनको हम बोल देते हैं mesophyll cells. और देन जो है अंदर की साइड जो है एक लाइनिंग होती है दैट इज नोन एज, एक और टाइप की सेल्स होती हैं that is known as bundle, that is known as bundle sheath cells. Okay, bundle sheath cells. तो ये दो टाइप की cells, mesophyll cells and bundle sheath cells. तो इन दो टाइप की सेल्स के थ्रू ही जो है, जो है वो ये C4 cycle होगी एंड photosynthesis का प्रोसेस होगा। carbon dioxide का यूटिलाइज हम अच्छे से ले पाएंगे। So let's go to the process now. So this is a rough diagram of, uh, showing Kranz anatomy actually. So Kranz anatomy में दो टाइप की सेल्स होती हैं जिसमें ये C4 cycle का पूरा प्रोसेस होता है। So one is mesophyll cells. So mesophyll cells में दो लेयर्स आते हैं, one is palisade layer and another one is spongy layer. ये दोनों लेयर्स मिलके जो है mesophyll cells बनाते हैं। Then second is bundle sheath cells. Bundle sheath cells जो होंगी वो वास्कुलर बंडल जो होंगे, अंदर की साइड जो है वास्कुलर बंडल्स होंगे, आउटर में जो है ये mesophyll सेल होंगी, अंदर की साइड में वास्कुलर बंडल्स होंगे। तो उस वास्कुलर बंडल्स के सराउंड में एक रिंग होगी that is known as bundle sheath cells. ये रिंग टाइप जो है ये सेल्स जो है ये bundle sheath cells हैं एंड अंदर की तरफ जो है वास्कुलर बंडल्स हैं। तो ये जो C4 cycle जो होगी it is in the two types of cells. First it is in outer cells, mesophyll cells, and then it is in bundle sheath cells. So C4 cycle will takes place in both types of cells. And then जो है जो CO2 का जो fixation होगा it is in bundle sheath cells. Then पहले जो है carbon dioxide को लेना एंड देन जो है उसको एक C4 एसिड में कन्वर्ट करना। The first product is a C4 acid which is little unstable, तो वो होगा mesophyll cells में। बट उसके बाद जो है उस carbon dioxide को फिक्स करना as in the form of Calvin cycle, complete RuBisCO की एक्टिविटी जो हो रही है, so, so it is present in bundle sheath cell. So we can actually say कि जो RuBisCO की जो एक्टिविटी है it is in bundle sheath cells.
So guys these are my notes. C4 cycle का ये देखिए, ये C4 cycle है और ये जो C4 cycle है ये टू टाइप्स ऑफ, ये C4 cycle है ये टू टाइप्स ऑफ सेल्स में हो रही है। एक तो हो रही है ये mesophyll cells में और एक ये हो रही है bundle-sheath cells में। तो टू टाइप्स ऑफ सेल्स में हो रही है और हम यहाँ पर जो है carbon dioxide का काफी अच्छा खासा यूज लेंगे। calvin cycle जो है यहाँ पर अच्छे से चलेगी। photorespiration में calvin cycle इतनी नहीं चल रही थी, थोड़ा सा वो वेस्टफुल प्रोसेस है। लेकिन C4 plants जो कि हायर टेम्परेचर पर रहते हैं और हायर टेम्परेचर पर रहते हुए भी वो काफी अच्छा खासा photosynthesis प्रोसेस कर लेते हैं because of this Kranz anatomy only, इस kranz anatomy के इस अरेंजमेंट की वजह से। सो हम देखेंगे कि mesophyll cells, तो यूजुअली क्या हो रहा है कि बाहर से जो carbon dioxide आ रहा है it is first converted to, sorry sorry guys, it is converted to H C O three minus, यानी कि वाटर के साथ कंबाइन होकर के ये कन्वर्ट हो जाएगा H C O three minus में। और ये जो है फॉस्फोइनोल पायरुवेट के साथ कंबाइन होकर जो फर्स्ट प्रोडक्ट जो इसका बनेगा that is oxalo acetate. Oxalo acetate is the first product जो कि एक 4 कार्बन कंपाउंड है, ओके, और ये कन्वर्ट होगा फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज की प्रेजेंस में। अच्छा, ये जो ऑक्सैलो एसीटेट है ये लिटिल अनस्टेबल होता है, क्वाइट अनस्टेबल होता है, पर ये फर्स्ट प्रोडक्ट है और ये एक 4 कार्बन कंपाउंड है। दैट इज वाई हमने इस साइकिल को C4 cycle भी कह दिया। मैंने आपको पहले बताया था, इसके लिए हमने इसको C4 cycle कहा है, ओके। एंड ये C4 plants में ही होती है। एग्जाम्पल्स आप देख लीजिएगा, एट्रीप्लेक्स है, sugercane है, कॉर्न, maize, ये C4 plants के एग्जाम्पल्स हैं। तो ऑक्सैलो एसीटेट में कन्वर्ट हो गया। ये सारा जो हो रहा है कि ऑक्सैलो एसीटेट में कन्वर्ट होना, ये सब हो रहा है साइटोसोल में, ओके। अभी क्लोरोप्लास्ट की बात नहीं कर रहे हैं हम, अभी क्लोरोप्लास्ट में नहीं हो रहा है ये। अब क्या होगा कि ऑक्सैलो एसीटेट जो 4 कार्बन कंपाउंड है ये क्या कर जाएगा, मूव कर जाएगा और मूव करके चला जाएगा ये किसमें, क्लोरोप्लास्ट में। अब ये है क्लोरोप्लास्ट, किसका क्लोरोप्लास्ट है ये, mesophyll सेल का क्लोरोप्लास्ट है। तो दो टाइप की सेल्स होंगी, एक होगी bundle-sheath cell, one bundle-sheath cell, one is mesophyll cell. दोनों के अलग अलग क्लोरो, क्लोरोप्लास्ट होंगे बिकॉज जो ये साइकिल चलेगी Calvin cycle, this moves in chloroplast only. And जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनेगा सी, c3 cycle का, that is glyceraldehyde 3 phosphate is a C3 acid actually, and we have to make that C3 acid for photosynthesis, for making of food. So this is the chloroplast of mesophyll cell. So this oxaloacetate moves to the chloroplast of mesophyll cell. It is a 4 carbon compound which is quite unstable. So क्या होगा कि ऑक्सैलो एसीटेट जो है वो अगेन एक 4 कार्बन कंपाउंड में रिड्यूस हो जाएगा या वी कैन से कन्वर्ट हो जाएगा, that is known as malate. तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, मैलेट में, which is also 4 carbon compound. यहाँ पर जो है एनर्जी एनएडीपीएच का यूज हो रहा है, टू एनएडीपीएच का यूज हो रहा है, एनएडीपीएच का यूज हो रहा है, it is converted to NADP plus और ये मैलेट में कन्वर्ट हो रहा है।
which is also a four carbon compound. Malate में भी कन्वर्ट हो सकता है और it can also be converted into aspartate. Aspartate is also a four carbon compound. Okay, so malate या एस्पर्टेट में ये कन्वर्ट हो रहा है। Now this malate moves to the bundle sheath cell, moves to the chloroplast of the bundle sheath cell. Okay, अब ये मूव कैसे करके जाएगा, यानी कि ये जो mesophyll सेल के क्लोरोप्लास्ट से और bundle-sheath cell के क्लोरोप्लास्ट तक कैसे पहुँच गए malate? So it is just because of plasmodesmata. Plants में प्लाज्मोडेस्माटा होते हैं एज वी नो, तो प्लाज्मोडेस्माटा के थ्रू जो है ये क्या करेगा कि bundle-sheath cell के क्लोरोप्लास्ट में मूव कर जाएगा। नाउ जो है ये मैलेट जो है it is converted to pyruvate in the chloroplast of bundle-sheath cell. यानी कि हम यूँ कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये pyruvate it is a three carbon compound, C three acid है ये अब नाउ एक इसमें कन्वर्ट हो गया। It is अब now a four carbon compound is converted into a three carbon compound. और यहाँ पर क्या हो रहा है, लिटिल डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है। यहाँ पर एनएडीपी प्लस का यूज होकर एनएडीपीएच में कन्वर्ट हो रहा है एंड यहाँ पर डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है, यानी कि carbon dioxide निकल रही है। ऑब्वियसली मैंने आपको बताया था कि bundle-sheath cell में ही जो है RuBisCO की एक्टिविटी काम आएगी, यानी RuBisCO अपना काम कहाँ करेगी, bundle-sheath cell में। तो ये लीजिए RuBisCO यहाँ काम कर रही है bundle-sheath cell में। अब RuBisCO यहाँ काम क्यों कर रही है, क्योंकि यहाँ क्या हुआ, डीकार्बोक्सिलेशन हुआ है, carbon dioxide रिलीज हुआ है और ऑब्वियसली photosynthesis प्रोसेस करने के लिए carbon dioxide को फिक्स करना है। हायर टेम्परेचर्स पर हमने क्या किया, मैकेनिज्म कर लिया ये कि पहले mesophyll cells, then हम सी फोर एसिड्स को क्वाइट अनस्टेबल कंपाउंड्स को जो है हम ट्रांसफर कन्वर्ट कर देंगे, देन ये bundle-sheath cell में आएँगे और अंदर जाके bundle-sheath cell में इस carbon dioxide का इंस्टेड ऑफ ऑक्सीजनेज RuBisCO जो है कार्बोक्सिलेज की फॉर्म में काम करेगी और आराम से यूज लेगी। एंड जो है अब यहाँ पर काफी अच्छी खासी calvin cycle चलेगी, यानी कि हमने इस carbon dioxide का यूज काफी अच्छे से ले लिया। बचा कुचा जो pyruvate which is a C three compound, which is a three carbon compound जो है bundle-sheath cell के क्लोरोप्लास्ट से यह अगेन रीजनरेट हो जाएगा, ये मूव कर जाएगा किसमें, mesophyll सेल के क्लोरोप्लास्ट में। So it is moved to the chloroplast of the mesophyll cell. Okay, cytosol में नहीं, क्लोरोप्लास्ट में। Okay, you have to remember this. तो पायरुवेट यहाँ पर अब जो है ये जो C four cycle है it is a ATP driven CO2 enrichment cycle. Why ATP driven? CO2 enrichment, ATP driven क्योंकि यहाँ पर एटीपी का नीड हो रहा है, एटीपी की जरूरत पड़ेगी, एंड CO2 enrichment क्योंकि हमने काफी अच्छा खासा CO2 का यूज ले लिया, हमने calvin cycle चला लिया, हमने photosynthesis भी कर लिया एट हाई टेम्परेचर।
हायर टेम्परेचर पर भी जो है हमने अच्छे से photosynthesis कर लिया बजाय वेस्टफुल प्रोसेस के। मिनिमाइज कर लिया हमने किसको, photorespiration को। So it is again, it is pyruvate is converted into phosphoenol pyruvate. Phosphoenol pyruvate जो है वो वापस साइटोसोल में आ जाएगा एंड अगेन जो है वो अपना प्रोसेस कंटिन्यू करेगा। सो, इस तरह से जो है हमने carbon dioxide का काफी अच्छा खासा यूज करके अपना photosynthesis का प्रोसेस कर लिया। दिस इज व्हाट जो c4 plants जो है इस तरीके से जो है वो अपना प्रोसेस करते हैं एंड काफी अच्छी खासी carbon dioxide जो है वो फिक्स कर लेते हैं, photosynthesis करते हैं एंड अपना फूड बनाते हैं। So it is just because of what, Kranz anatomy, okay, या अरेंजमेंट की वजह से। अरेंजमेंट सारी लीफ में है कि पहले mesophyll cells हैं, देन ये कंपाउंड मूव कर रहे हैं bundle-sheath cells में, एंड देन जो है bundle-sheath cells में ही calvin cycle चल रही है। You have to remember guys कि बंडल शीथ सेल में ही जो है RuBisCO अपना काम कर रही है, bundle-sheath cell में ही जो है वो calvin cycle चल रही है। ओके सो गाइज, uh, मैं और वीडियोस अपलोड करूंगी। अभी प्लांट फिजियोलॉजी का ही चल रहा है तो प्लांट फिजियोलॉजी पे ही मैं और वीडियोस अपलोड करूंगी related to M.sc, related to CSIR NET, related to BSc somewhat. तो please do subscribe my channel for more notifications. Thank you, thank you so much. See.